हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो ये हमारा टेस्ट नंबर 28 है जो कि है पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी पर, यानी एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी पर। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो जैसा कि हम इसमें 10 क्वेश्चन रखते हैं और, और सारे क्वेश्चंस के आंसर हम आपको बताते हैं, लेकिन आज से हम एक नई चीज़ भी शुरू कर रहे हैं, वो है कि इस वीडियो के अंत में दो क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनके आंसर मैं आपको नहीं बताऊंगा, और ये दो क्वेश्चन जो होंगे वो पिछले टेस्ट में जो हम पूछ चुके हैं, मतलब ये टेस्ट नंबर 28 है, तो पिछले जो 27 टेस्ट हो चुके हैं उनमें से किसी टेस्ट में से हम दो क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछेंगे, उनके आंसर आप हमें कमेंट पे बताएंगे ताकि आपका रिवीजन होता रहे। ओके, और हम ये जान सकें कि आपकी तैयारी कैसे चल रही है और आपका रिवीजन भी होता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये शिखर सम्मेलन इन्वायरमेंट के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो पहले पूछे जा चुके हैं, वो मतलब वे वे क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? वाशिंगटन में, जिनेवा में, रियो डी जेनेरियो में या फिर ब्यूनस आयर्स में? तो इसका राइट आंसर होगा रियो डी जेनेरियो में, राइट। और ये कब हुआ था? पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन कब हुआ था और इसका नाम क्या था? तो ये पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था 1992 में, रियो डी जेनेरियो जो कहाँ है? ब्राज़ील में। और तो पहला हुआ था 1992 में, और इसके 20 वर्ष बाद एक बहुत महत्वपूर्ण सम्मेलन हुआ था रियो में ही। तो इसके 20 वर्ष बाद हुआ था, तो 20 वर्ष बाद यानी 2012 में, सन 2012 में, जिसको नाम तो उन्नीस सौ जो बानवे में हुआ था पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन, इसे कहा गया था संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण एवं विकास सम्मेलन, राइट। और जो 20 वर्ष बाद हुआ था तो इससे कहा गया रि, रियो प्लस ट्वेंटी, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, रियो प्लस ट्वेंटी आपने पढ़ा होगा, जो कि 2012 में हुआ था, जिसे नाम दिया गया था सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन। तो ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। ओके, अगला क्वेश्चन है, यूएनईपी या फिर यूनेप का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? जिनेवा में, काठमांडू में, न्यूयॉर्क में या फिर नैरोबी में? तो जो प्रमुख संगठन है उनके सबके मुख्यालय कहाँ कहाँ हैं ये आपको याद होना चाहिए। और ये संगठन, अंतर्राष्ट्रीय संगठन कौन कौन सी रिपोर्ट्स जारी करते हैं, इससे भी संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। UPSC में तो पूछे ही जाते हैं, स्टेट पीएससी में भी पूछे जाते हैं। तो इनका मुख्यालय कहाँ है ये बताएं आप, यूनेप का, जिसका राइट आंसर होगा नैरोबी में। और नैरोबी ये किस देश की राजधानी है ये भी आप हमें कमेंट में बताएं।
और किस कॉन्टिनेंट में है, किस महाद्वीप में वो देश। अगला क्वेश्चन है, रेड डाटा बुक अथवा रेड लिस्ट से संबंधित संगठन है। मतलब ये लिस्ट, रेड लिस्ट कौन जारी करता है? U T E S, I U C N, I B W C या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू एफ। अच्छा, ऊपर जो हम लोगों ने क्वेश्चन बता पढ़ा था यूनेप, इसकी स्थापना हुई थी 1972 में, 1972 में, तो आप ये भी याद रख लो। ओके, तो रेड डाटा बुक यानी रेड लिस्ट से संबंधित संगठन कौन सा है? I U C N, I U C N. Exam में आपको अगर हिंदी में पेपर देखेंगे तो ऐसे ही लिखा हुआ मिलेगा आपको वहाँ पर। तो आई you C N यानी international union for conservation of nature, Hindi में अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ। तो ये जो है यही रेड लिस्ट जारी करता है। और रेड लिस्ट यानी रेड डाटा बुक, इसमें जो विलुप्त जो विलुप्त के कगार पर हैं जीव जंतु और पेड़ पौधे, उनको इसमें लिस्ट करता है, उनको दर्ज, उनके नाम दर्ज करता है ये संगठन। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था? 1982 में, 1986 में, या फिर 1990 में, या फिर 1994 में? तो यहाँ पर पाँच सेकंड का हम समय आपको देते हैं, आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके और थोड़ा ज़्यादा समय ले सकते हैं। इसका राइट आंसर होगा 1986 में। तो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम ये पारित किया गया था 1986 में। अगला क्वेश्चन है, मरुस्थल में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मोजोफाइट्स, हाइड्रोफाइट्स, जीरोफाइट्स या फिर हेलोफाइट्स। तो इस क्वेश्चन में तो आप इसके ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं अगर आपने पिछले हमारे वीडियोस देखे होंगे तो। इसका राइट आंसर होगा जीरोफाइट्स। अच्छा, हाइड्रोफाइट्स क्या होते हैं? जो जल में उगने वाले पौधों को हाइड्रोफाइट्स कहते हैं। हेलोफाइट्स उन पौधों को कहते हैं जो लवणीय मृदा में उगते हैं, उनको कहते हैं हेलोफाइट्स। और जो मरुस्थल में उगते हैं उनको कहते हैं जीरोफाइट्स। अगला क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है किस चक्र में? ऑक्सीजन चक्र में, फास्फोरस चक्र में, नाइट्रोजन चक्र में या फिर कार्बन चक्र में? इसका राइट आंसर होगा कार्बन चक्र में सौर ऊर्जा की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिस अक्षांश पर वार्षिक तापांतर न्यूनतम होता है वह है भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा या फिर उत्तरी ध्रुव।
तो इसका राइट आंसर होगा भूमध्य रेखा। अब देखिए कैसे, ये हमारी पृथ्वी है मान लीजिए, और इसके मध्य से एक काल्पनिक रेखा खींची गई है जिसे भूमध्य रेखा कहते हैं या विषुवत रेखा भी कहते हैं। काल्पनिक इसलिए क्योंकि वास्तविक में कहीं दिखेगी नहीं आपको, लेकिन भूगोलवेत्ताओं ने ऐसा मान रखा है बिल्कुल सेंटर से। तो वार्षिक तापांतर न्यून होता है भूमध्य रेखा पर। वार्षिक तापांतर क्या होता है? किसी स्थान पर वर्ष में किसी स्थान पर वहाँ का सबसे उच्चतम तापमान और सबसे निम्नतम तापमान के बीच का जो अंतर होता है उसे ही वार्षिक तापांतर कहते हैं। तो बाकी जगहों पर तो यह है कि जैसे भीषण ठंड पड़ती है और कभी-कभी बहुत प्रचंड गर्मी भी पड़ती है, जैसे हमारे देश में भारत में गर्मी के समय बहुत गर्मी पड़ती है और सर्दियों में बहुत, उत्तर भारत की बात कर रहे हैं, दक्षिण भारत में तो कम ही है तापांतर। लेकिन भूमध्य रेखा पर ये तापांतर बहुत कम रहता है, यानी ना तो बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है और ना तो बहुत अधिक ठंड पड़ती है, तो तापांतर जो है वो बहुत कम रहता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, भारत में जैव विविधता की दृष्टि से धनी स्थान है। तो कौन सा स्थान धनी है जैव विविधता की दृष्टि से भारत में? पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, थार का रेगिस्तान या फिर बंगाल की खाड़ी। इसका राइट आंसर होगा पश्चिमी घाट। ओके, और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जैव विविधता के संबंध में जो सबसे धनी जो वन है वो कौन से हैं? तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है जो कि है, जैसे ये पृथ्वी है, ये भूमध्य रेखा है, तो भूमध्य रेखा यानी जीरो डिग्री अक्षांश से दस डिग्री उत्तर, दस डिग्री उत्तरी अक्षांश और दस डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है और यहीं पर सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, लेकिन भारत में पश्चिमी घाट में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इस नहीं को थोड़ा ध्यान से आप पढ़, पढ़ा करें। ग्रीन हाउस गैस के संबंध में क्वेश्चन पूछा गया है, तो कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड, जलवाष्प या फिर हाइड्रोजन। काफ़ी कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है ये। इसका राइट आंसर होगा हाइड्रोजन। काफ़ी लोग जलवाष्प सोच रहे होंगे जो कि गलत है, यानी ग्रीन हाउस गैसेज में मीथेन भी है, नाइट्रस ऑक्साइड भी है, जलवाष्प भी है, लेकिन नहीं, यहाँ पूछा गया नहीं है तो हाइड्रोजन नहीं है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स वो भी ग्रीन हाउस गैसेज होती हैं। और इन सारी गैसों का मतलब ये जो मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड और जलवाष्प ये सब जो हैं, इनका सबका बहुत बड़ा योगदान है ग्लोबल वार्मिंग में, यानी वैश्विक ताप में, ताप वृद्धि में, जिसमें सब सर्वाधिक योगदान है कार्बन डाइऑक्साइड का। लेकिन हाइड्रोजन जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है।
अगला क्वेश्चन है, ओजोन परत पृथ्वी से करीब कितनी ऊंचाई पर है? तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि ओजोन परत आ, किस मंडल में स्थित है, और कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि कितनी किलोमीटर ऊंचाई पर स्थित है। तो 50 किलोमीटर, 300 किलोमीटर, 1000 किलोमीटर या फिर 20 किलोमीटर। तो इसका राइट आंसर होगा डी, 20 किलोमीटर। लगभग 20 से 35 किलोमीटर के आसपास ऊंचाई के बीच में ओजोन परत पाई जाती है। और ये जो है वायुमंडल की कौन सी परत में पाई जाती है? समताप मंडल में। हिंदी में समताप मंडल या कभी-कभी उसको इंग्लिश में लिख के वहाँ पर दे देते हैं स्ट्रेटोस्फीयर। तो आप इंग्लिश में भी याद रखें, स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है। ओके, तो जल्दी से मैं आपको ये बता दूं कि इन सभी के आंसर क्या हैं, ताकि आप हमें काउंट करके ये बता सकें कि आपके कितने क्वेश्चन आपको पहले से पता थे। उसके बाद हम आपको से रिवीजन क्वेश्चन पूछते हैं। तो पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन रियो डी जेनेरियो में हुआ था। यूनेप का मुख्यालय नैरोबी में है, केन्या की केन्या की राजधानी। रेड डेटा बुक IUCN ये जारी करता है, इससे संबंधित संगठन है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में। फिर है मरुस्थल में उगने वाले पौधे, जीरोफाइट्स। सौर ऊर्जा की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका कार्बन चक्र में होती है और वार्षिक तापांतर न्यूनतम होता है भूमध्य रेखा पर। भारत में जैव विविधता सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है? पश्चिमी घाट में। ग्रीन हाउस गैस नहीं है, हाइड्रोजन। और ओजोन परत कितनी ऊंचाई पर है? 20 किलोमीटर। ओके, तो ये आउट ऑफ 10 कितने क्वेश्चन आपको पता थे ये आप हमें कमेंट में बताएंगे। और इसके अलावा ये जो रिवीजन क्वेश्चन है इनके आंसर भी आप हमको इसके साथ में बताएंगे, जो कि क्वेश्चन नंबर 11 और क्वेश्चन नंबर 12। तो आप ऐसे करके लिख दें, क्वेश्चन नंबर 11 उसका आंसर, क्वेश्चन नंबर 12 उसका आंसर आप लिख दें, ताकि हम समझ जाएंगे। और आउट ऑफ 10 कितने क्वेश्चन आपके सही हुए ये भी आप हमें कमेंट में बताएंगे। तो इन दो क्वेश्चन के आंसर मैं इसलिए नहीं बताऊंगा क्योंकि ये हम पहले के टेस्ट में बता चुके हैं, हम इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। तो क्वेश्चन है, जंग लगने पर लोहे का भार क्या होता है? बढ़ता है या कुछ घटता है या वही रहता है या फिर अत्यधिक कम हो जाता है? तो इसका आंसर आप हमें बताएं। इसके अलावा निम्न में से किस द्वीप समूह को शीप द्वीप कहा जाता है? कनारी द्वीप, मदीरा द्वीप, फरो द्वीप या फिर वेलिंगटन द्वीप? वेलिंगटन द्वीप। तो इसके बारे में भी हम लोगों ने विस्तार से आपको बताया था आंसर। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर दें। ओके, तो मिलते हैं जल्दी अपने अगले वीडियो में। जो लोग बाकी टेस्ट देखना चाहते हैं तो वो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से PLAYLIST में जाकर सारे टेस्ट देख सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।